नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि दुकान का अंदर का कलर कैसा होना चाहिए और दुकान के बाहर जो साइन बोर्ड लगता है वो किस कलर में होना चाहिए। कई व्यूअर ने इसके बारे में मुझसे जानकारी मांगी है। मित्रों, आप देखते होंगे कि हमारे घरों में या किसी दुकान पे भी आप देखते होंगे कि बाहर हम लोग जो लिखते हैं लाल अक्षर से शुभ लाभ या कुछ धार्मिक चिन्ह प्रतीक बनाते हैं, वह सब लाल रंग के बनाते हैं। आपने एक बात और गौर की होगी कि जो आप मंदिर देखते हैं जिनको लाल चोला पहनाया जाता है, जैसे माता जी का मंदिर हो, हनुमान जी का मंदिर हो, तो आपको वो सड़क से भी आप देखेंगे तो आपको दूर से नज़र आ जाएगा। पर जो शनि मंदिर होगा, जो प्रसिद्ध शनि मंदिर है, लोगों ने फुटपाथ बना ली उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, जो प्रसिद्ध शनि मंदिर है वो जो है उनमें आप देखेंगे कि आपको सामने मूर्ति नज़र नहीं आएगी। आप सीधे जाएंगे और फिर आपको राइट या लेफ्ट टर्न लेंगे तो मूर्ति साइड में होगी, क्योंकि वो मूर्ति काले कलर में होती है और इसलिए वो साइड में रखी जाती है, सामने नज़र नहीं आती। पर जो मूर्ति सामने से नज़र आती है उन्हें लाल चोले पहन रखे होते हैं, उन्हें लाल चुनरी पहनाई जाती है। उसी प्रकार हम दुकानों के आगे भी लाल कलर से ही लाभ, शुभ, इक्योंकार या और धार्मिक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। वही नियम दुकान पर भी लागू होता है। दुकान में पहली बात तो अंदर की तरफ तो सबसे अच्छा होता है कि आप हल्का पीला कलर, ऑफ वाइट कलर करें और छत हमेशा वाइट रखें। तो ये गुरु, पीला कलर गुरु को, को रिप्रेजेंट करता है, जुपिटर को, और वाइट कलर जो है वो चंद्रमा को। तो ये गुरु चंद्र का संयोग बहुत अच्छा होता है। तो दुकान की दीवारें जो हैं वो तो आप बना दीजिएगा, करिए वाइट, ऑफ वाइट कलर, हल्का पीला कलर जो आप इस दीवार पे भी देख रहे होंगे, ये वाला कलर, और छत आप वाइट रखिएगा, एकदम प्योर वाइट। ये तो हो गया कलर अंदर का। अब आता सवाल कि आपकी दुकान का फेस कुछ भी हो, उत्तरमुखी हो, पूर्वमुखी हो, दक्षिणमुखी हो, पश्चिममुखी हो। पहली बात तो सामने की तरफ जो है, जो जैसे ये उत्तरमुखी है तो ये दीवार, ये दीवार पर आप कभी भी नीला, ग्रे, आ, काला इस कलर का उपयोग ना करें। ब्लू, ब्लैक, ग्रे कलर या इस फैमिली को बिलोंग करने वाला किसी कलर का उपयोग ना करें। इधर की तरफ यदि ये दरवाज़ा इधर है, आपका शटर यहाँ है, तो ये दीवार की बात कर रहा हूँ। यदि शटर यहाँ है तो इस दीवार की बात कर रहा हूँ। शटर इधर है तो इस दीवार की बात कर रहा हूँ, और शटर इधर है तो इस दीवार की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर आपको रेड फैमिली को बिलोंग करता हुआ कलर, येलो कलर हुआ, लाल हुआ, पर इस कभी भी ब्लू, ब्लैक, ग्रे या उस फैमिली से मिलता जुलता कलर उसका उपयोग मत करिएगा। केवल लाल, क्रीम, अब इसमें हल्का सा लाली हो, गुलाबी, लाइट मैरून कलर इत्यादि का प्रयोग कर सक करें।
आपको यदि ब्लू कलर का प्रयोग करना, ब्लू ब्लैक ग्रे का प्रयोग करना हो तो जैसे शटर है तो यहाँ कहीं कर सकते हैं आप स्टार्टिंग में यहाँ। यदि ये शटर है तो यहाँ कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं। यदि ये शटर है तो यहाँ कर सकते हैं, यदि ये शटर है तो यहाँ कर सकते हैं। और नहीं तो इधर दीवार तो ये शटर है तो यहाँ भी कर सकते हैं। यदि इधर है तो ये दीवार है, यदि यहाँ थोड़ी सी जगह है तो यहाँ कर सकते हैं। यदि यहाँ से रास्ता रखा और यहाँ थोड़ी जगह है तो यहाँ रख सकते हैं। यदि यहाँ रखा रास्ता है तो यहाँ रख सकते हैं। ये तो हो गया अंदर का कलर। अब आती बाहर बोर्ड के कलर की। तो बोर्ड पे आप क्या करिएगा कि वाइट बोर्ड पर या हल्के पीले कलर के बोर्ड पर, पीले कलर के बोर्ड पर लाल अक्षर से नाम लिखिएगा। रेड कलर का प्रयोग करिएगा। यदि आपको थोड़ा ब्लैक कलर का प्रयोग करना है या ब्लू कलर का प्रयोग करना है तो थोड़े शब्दों में टेन टू ट्वेंटी परसेंट वो हो कलर हो, ब्लू ब्लैक, पर एटी परसेंट नाम में रेड कलर हो और बैक साइड जो है उसकी वाइट क्रीम ऐसा कोई कलर हो, तो निश्चित मानिए ये कलर प्रसिद्धि का कलर है। सामने की ओर जब अपन देखते हैं वो लाल कलर वो प्रसिद्धि का कलर होता है, वो फेम बढ़ाता है, इससे आपकी दुकान की प्रसिद्धि बढ़ेगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए, तो आपकी दुकान बड़ी बड़ी खिली खिली बड़ी बड़ी दिखेगी इससे, और आप अच्छे तरह से कारोबार करेंगे, आपकी दुकान फेमस होगी, ग्राहक बहुत आएंगे आपके यहाँ और आप दो पैसे अच्छा कमाएंगे। धन्यवाद।